कहिए कैसे हैं आप? दूसरों के बिहेवियर से परेशान होना बंद कर दें। देखिए, आप माने या ना माने, पर हम दूसरों के बिहेवियर से, दूसरे के बर्ताव से, दूसरे के रवैये से हम बहुत जल्दी अपसेट हो जाते हैं। अब वो हमारा कोई भी हो सकता है, हमारा कोई अपना क्लोज रिलेशन में हो सकता है, हमारा कोई दोस्त हो सकता है, हमारा कोई पड़ोसी हो सकता है, या जिस ऑफिस में हम काम करते हैं वहाँ के कुलीग हो सकते हैं, या कोई अननोन भी हो सकता है, वो कोई भी हो सकता है। उसने कुछ कहा, उसने कुछ किया, तो हम क्या है, हम बहुत ज़्यादा दुखी हो गए, परेशान हो गए। तो क्या ये सही है? बताएं आप मुझे। ये बिल्कुल भी सही नहीं है, क्योंकि ये बात हमें खुश नहीं रहने देती ना, हमारी ज़िंदगी को बेहतर नहीं बने रहने देती। अब हम दुखी रहेंगे, परेशान होंगे, तो हमारी ज़िंदगी बेहतर कैसे होगी? सोचने वाली बात है ना। तो अब बात यह आती है कि कैसे दूर करें इस चीज़ को, इससे छुटकारा कैसे पाएँ। तो आज की वीडियो इसी बारे में। देखिए, इससे छुटकारा पाने के लिए ना हमारे सामने तीन चॉइसेस हैं। पहली चॉइस, या तो हम कुछ भी ना करें, दूसरी चॉइस सामने वाले को बदल दें, तीसरी चॉइस हम खुद बदल जाएं। तो जो पहली चॉइस है कि कुछ भी ना करें, उससे तो कुछ भी नहीं होगा। हम कुछ करेंगे नहीं तो हम वही दुखी परेशान रहेंगे, रहेंगे कि नहीं? तो इसका मतलब हमें कुछ ना कुछ तो एफर्ट्स करने पड़ेंगे। मतलब नहीं तो ज़िंदगी ऐसे ही कटती रहेगी, ऐसे ही चलता रहेगा ये ज़िंदगी का ढर्रा, कुछ ना कुछ तो हमें एफर्ट्स करने ही पड़ेंगे। अब आती है दूसरी चॉइस कि हम सामने वाले को बदल दें। अब ये पॉइंट क्लियर करने से पहले ना आप मुझे एक बात बताइए कि क्या हम दूसरे के हिसाब से चल सकते हैं, या कोई दूसरा हम चाहें कि हमारे हिसाब से चले, वो चल लेगा? नहीं होता ना ऐसे। भाई उसकी अपनी सोच है, उसकी अपनी थिंकिंग है, उसका अपना बिहेवियर है, उसके अपने संस्कार है। ऐसे हम हैं, हमारी अपनी सोच है, हमारी अपनी थिंकिंग है, हमारा अपना बिहेवियर है, हमारे अपने संस्कार है, वो वो है, हम हम हैं। फिर वो कैसे बदल सकता है? हाँ, एक बात ज़रूर हो सकती है कि हम ये सोच रहे हैं कि ये हमारे बहुत क्लोज़ है, हमारा कोई अपना है, बहुत अपना है, और हम इसको बदल सकते हैं, मतलब हम इसको कहेंगे और ये बदल जाएगा। तो मान के चलिए एक परसेंट चांसेस हैं कि वो बदल जाए, मान के चलिए। नहीं तो आप एक्सेप्ट कर लीजिए, इस चीज़ को मान लीजिए कि हम सामने वाले को नहीं बदल सकते, बिल्कुल भी नहीं बदल सकते। अब, अब बात ये आती है कि अब फिर क्या करें भाई, कुछ ना करें तो कोई फ़ायदा नहीं है, है ना। सामने वाले को हम बदल नहीं सकते, मुश्किल से एक परसेंट बदल सकते हैं, तो क्या करें? इसमें बेस्ट क्या है कि हम खुद को बदल लें, खुद में बदलाव लाएं। खुद में बदलाव कैसे? जैसे हमारी जो सोच है उसका नज़रिया हमें बदलना होगा, हमारे जो इमोशंस हैं उस पर कंट्रोल करना होगा, और ये करना ही होगा। देखिए, पहले तो हमें इस तरह से सोचना है कि जैसे सामने वाले के बिहेवियर ने हमें तंग किया, हमें दुखी किया, परेशान किया, ठीक है। अब हमें ये सोचना है कि हमारे लिए इम्पॉर्टेंट क्या है। भाई सामने वाला इम्पॉर्टेंट है तो बात भूल जाए, उसने ऐसे किया, और अगर बात इम्पॉर्टेंट है तो सामने वाले को भूल जाएं। पहले तो हमें ये चीज़ कंफर्म करनी है हम चाहते क्या हैं।
और ये चीज़ समझनी, जाननी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिर कई बार क्या होता है कि हम खुद ही बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस रख लेते हैं सामने वाले से, उम्मीदें रख लेते हैं, मतलब ओवर। अब जैसे एक आदमी है, वो जिस ऑफिस में काम करता है ना, वहाँ पर वो अपने कुलीग की बहुत हेल्प करता है। वो जब भी कोई काम कहता है वो कर देता है तुरंत। अब एक दिन आदमी को ज़रूरत पड़ती है उस कुलीग की, वो उसको बोलता है आप मेरा ये काम कर दो, तो वो मना कर देता है कि नहीं मैं नहीं कर सकता। मतलब कुछ अपना ऐसा इस तरह से बिहेव करता है कि सामने वाले को बहुत दुख होता है कि मैं तो हमेशा इसकी हेल्प करता था, मदद करता था, इसने देखो कैसे मेरे से बिहेव किया, इसने मेरे को मना कर दिया, मतलब इस तरह की उसकी सोच थी। तो जहाँ पर ओवर एक्सपेक्टेशन आ जाती है ना कि मैं करता था, इसको भी करनी चाहिए थी, इसने क्यों नहीं की, ये चीज़ दुखी करती है, ये चीज़ परेशान करती है। तो ये चीज़ नहीं रखनी चाहिए। मतलब अगर आप कर रहे हैं काम, अच्छी बात है, पर ये उम्मीद ना रखें ना कि भाई ये भी करे, ये ये चीज़ खराब करती है फिर दुख का। हम क्या बात कर रहे हैं, यही बातें कर रहे हैं ना कि इस तरह की बातों से दूसरे के जो बिहेवियर है, इस तरह का बिहेवियर है, उससे परेशान होना, उससे दुखी होना बंद कर दें। हम हो जाते हैं परेशान, और उसके रीजंस क्या है, ये है, एक तो ये है कि ओवर एक्सपेक्टेशंस, फिर आपको लग रहा है कि नहीं ये तो ऐसे तो मना नहीं करता था, इसने ऐसे आज क्यों किया, मतलब अगर ये सोच हो रही है तो आप ये सोचिए कि इसके पीछे रीज़न क्या है, मतलब वजह जानने की कोशिश कीजिए, समान अनुभूति रख के। अब जैसे एक और एग्जाम्पल बताती हूँ मैं कि जैसे एक लेडी मार्केट गई, मार्केट में उसने देखा उसकी एक पड़ोसन जा रही है गाड़ी में, तो उसने उसको वेव किया, हेलो किया, स्माइल पास की, उसने ना उसको रिस्पॉन्स ही नहीं दिया और वो सीधा आगे बढ़ गई। अच्छा, उस लेडी को बड़ा गुस्सा आया कि पड़ोसन है, वक्त बेवक्त आती रहती है घर पे, मैं हमेशा इसके लिए अटेंटिव रहती हूँ, अटेंड करती हूँ इसको, इससे बातें करती हूँ, जो ये चीज़ें मांगती है वो देती हूँ, आज देखो कैसे हुआ, कैसे निकल गई ये, ये तो बड़ी अक्कड़ आ गई इसमें, ज़्यादा अपने आप को समझती है, मैं तो आगे से इससे कभी बात नहीं करूँगी। मतलब जितनी देर वो लेडी मार्केट में रही ना, उतनी देर वो कुछ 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 उसके बारे में सोचती रही। जब घर आई, घर आके उसको क्या पता लगा, उसकी बेटी ने बताया कि मम्मी जो पड़ोस वाली आंटी है ना, अंकल की तबीयत एकदम से ख़राब हो गई थी, आंटी उनको लेके फटाफट गई हैं हॉस्पिटल, वो आईसीयू में। अब क्या हुआ, जैसे ही उस लेडी को रीज़न पता लगा, एकदम से वो चेंज हो गई ना, उसका बिहेवियर चेंज हो गया। अरे अब वो खुद फ़ोन मिला रही है, कहाँ तो वो ये सोच रही थी कि मैं इससे बात भी नहीं करूँगी। तो अगर आपको लग रहा है कि ये ऐसा नहीं करती थी या ये ऐसा नहीं करता था, एकदम से इसको क्या हुआ, ऐसा कभी भी नहीं हुआ, आज पहली बार हुआ, तो वजह जानने की कोशिश करनी चाहिए। ये चीज़ भी हमारे दुख, हमारे परेशानी को कम करता है, इस चीज़ को भी समझना चाहिए। अच्छा, या फिर वो हमें जानबूझ के तंग कर रहा है, हमें इंटेंशनली तंग कर रहा है, उसको पता है कि वो तंग करेगा, हम तंग होंगे, मतलब हमारी फीलिंग्स हर्ट होंगी, हम दुखी होंगे, परेशान होंगे। ऐसे में क्या शो करना, जब पता लग जाए ना कि जानबूझ के तंग कर रहा है ये, तो ऐसे शो करो कुछ हुआ ही नहीं, मतलब मुझे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा। देखिए, लोगों को फ़र्क तब पड़ता है जब हमको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता।
तब पड़ता है लोगों को असली फ़र्क। और लग रहा है इसकी तो आदत ही ऐसी है, मतलब इसका हमेशा से ही ऐसा रहता है, इसका ऐसा ही बिहेवियर रहता है, हमेशा ही ऐसे करता है या हमेशा ही ऐसे करती है। फिर नाराज़ नहीं होना उससे। आपने एक बहुत खूबसूरत सी लाइन है, वो शायद नहीं सुनी होगी, कि मैं किसी से नाराज़ नहीं होती, बस करती क्या हूँ, खास को आम कर देती हूँ। समझ रहे हैं आप इस बात को? खास को आम मतलब उसकी वैल्यू अपनी नज़रों में कम कर देते हैं, कम कर देनी चाहिए, मतलब उसको इग्नोर करना शुरू कर देना चाहिए। कहाँ हम उसको जो भाव दे रहे हैं, उसको हमने इतनी इंपॉर्टेंस दे रखी है, कम कर देना चाहिए। मतलब नाराज़ होने का कोई फ़ायदा नहीं है, बस करना क्या है कि वो बहुत जो खास था ना, अब वो आम हो गया, अब मुझे उसकी केयर नहीं रही, अब मैं उसकी बॉदर नहीं करूँगी, इस तरह की सोच होनी चाहिए। अच्छा, कई बार क्या होता है कि हमारे जो इमोशंस हैं ना, हम पर कुछ ज़्यादा ही हावी हो जाते हैं, मतलब हावी हो जाते हैं, फिर हमें लगता है कि हम बदला लें, सामने वाले से बदला लें, भाई इससे बात नहीं बनेगी, मतलब हम कुछ कहें नहीं, इग्नोर करें, ध्यान ना दें, इससे बात नहीं बनेगी, इसका बदला लेते हैं हम। ये फीलिंग आती है तो बदला लेना है तो ज़रूर लीजिए, क्यों नहीं, बदला आप लीजिए, पर कैसे लीजिए? बदला तो हम लेते हैं दुश्मन से, बदला तो हम लेते हैं, माफ़ करके सीधा दिल से निकाल देते हैं, मतलब सीधा दिल से निकाल दीजिए, माफ़ कीजिए और दिल से निकाल दीजिए। ये जो मैं बोल रही हूँ ना, माफ़ करना है और दिल से निकालना है, ये पता है किस लिए बोल रही हूँ? क्योंकि हम माफ़ नहीं करेंगे, मतलब हम दिल में नाराज़गी रखेंगे। पहली बात तो हम दुखी हैं, परेशान हैं सामने वाले के बिहेवियर की वजह से, फिर हम मतलब मन में बहुत ग्रजेस, मन में बहुत गुस्सा गुस्सा रखेंगे, तो जहाँ हमने उसको माफ़ किया और दिल से निकाल दिया, वहीं बात ख़त्म हो गई। मैंने ध्यान ही नहीं देना ना इसकी तरफ, मतलब ये है कौन, ये ये मेरी ज़िंदगी पर इतना इफेक्ट क्यों डाल रहा है, ये है कौन? ये चीज़ इसलिए ज़रूरी है कि उसको मतलब ख़त्म किया, उसका चैप्टर ही ख़त्म किया, सीधा बस अब मेरा उससे कोई लेना देना ही नहीं है। ये चीज़ ज़रूरी है, मतलब अपनी लाइफ का रिमोट हमें अपने हाथ में रखना है। आप समझ रहे हैं इस बात को? हम तो दूसरों के हाथ में दे देते हैं अपनी लाइफ का रिमोट, भाई उसने बटन दबा दिया तो हम खुश हो गए, उसने कुछ कह दिया हम दुखी हो गए, परेशान हो गए। ये क्या मतलब हुआ? अपने पास रखिए ना अपनी लाइफ का रिमोट, अपने पास रखिए। आप अपनी मर्जी के मालिक हैं, आप जैसा चाहें वैसा कर सकते हैं, वैसा ही कर सकते हैं। आप क्यों परेशान होते हैं दूसरों की बात से? ये बात ना बहुत ज़्यादा पिंच हो रही है। अरे दूसरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, आप जले कुड़े जा रहे हैं, आप जल कुकड़े हो जा रहे हैं, सामने वाले को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, वो मज़े ले रहा है। हमने ऐसा तो नहीं करना ना। लाइफ किसकी है? ये उसकी है कि आपकी है? समझिए इस बात को। जिस दिन आप अपनी खुशी के मालिक बन गए ना, उस दिन से आपको कोई रुलाने वाला नहीं होगा, रुला नहीं सकता। इस बात की गहराई को समझिए।
बहुत ताकत है आप में। ऐसे क्या कोई भी आके आपकी फीलिंग्स के साथ खेल जाए, आपको दुखी कर जाए, परेशान कर जाए अपने बिहेवियर से, बिल्कुल ही गलत बात है, बिल्कुल ही गलत बात है। इस चीज़ को समझिए, क्योंकि हमें अपनी लाइफ बनानी है बेहतर, बदतर नहीं बनानी। किसी और के बिहेवियर की वजह से हमारी लाइफ खराब हो, किस लिए भाई, है कौन? वैसे आप बताएं, आप क्या सोचते हैं इस बारे में? आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, और इसमें ये जो बेल का बटन है ना, ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपको लग रहा है कि हाँ किसी और के काम भी आ सकती है, तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक, बाय।